आप सबको मालूम है कि आज बुद्ध पुरुनिमा है आज पूरा देश पूरी दुनिया तथागत बुद्ध की जेनती मना रही है और तथागत बुद्ध सत्त और अहिंसा के सिध्यान्त को मानते थे और यहाँ पर मंच पर राष्ट पिता बापू की तस्वीर लगी है बापू भी सत्त और अहिंसा के रास्ते पर चल कर इस देश को आजादी दिलाई तो इस मंच से हम सत्त और अहिंसा के सिध्यान्त को उस रास्ते पर चलने के संकल्प को दुहराते हैं और आप सब लोग उत्तर पूर्वी दिल्ली की जनता ने जिस तरीके से प्यार दिया है माओं ने अपने आचल से पसीना पोचा, बुजुर्गों ने सर ठोक कर आसिरबाद दिया नौजवान साथियों ने हाथ मिला कर कहा कि भाईया इस बार हम लोग दिल्ली बदलेंगे तो मैं आप तमाम लोग जो बदलाओं का संकल्प लिये हैं आपका हार्दिक अभिनंदन करता हूँ, आपका इस्ताकबाल करता हूँ और आप सबको दिल की गहराईयों से आभार व्यक्त करता हूँ, आपको धन्यवाद कहता हूँ और बिना किसी देरी के यहाँ जो सम्मानित मंच है, मंच पर उपस्थित हमारी पार्टी के पूर्व अध्यक्ष स्री राहुल गांधी जी हमारे पार्टी के महासचिब केशी वेनु गोपाल जी और ए आए सिसी की तरफ से आप जर्वर लगाएगे पूर्व मंत्री, पूर्व सांसाद और जनरल सेक्रेटरी बरे भाई सचिन पाइलट जी दिल्ली प्रदेश कॉंग्रेस कमीटी के अध्यक्ष देवेंद्र यादब जी पूर्व अध्यक्ष अनिल चौधरी जी हमारे बुजूर्ग और आदर्निया नेता चोपरा जी और दूसरी जगों से भी मौजूदा विधायक, भाई जिगनेश मेवानी हमारे क्रांतिकारी दोस्त हैं यह बहुत अच्छा संयोग है कि आज बुद्ध पुरनिमा है हम दोनों भाई चलेंगे बुद्ध वियार में भग्मान बुद्ध की जैनती मनाने के लिए मंच पर उपस्थित केरल से हमारे सांसद आई भी हेडेंग जी और आम आदमी पार्टी के हमारे MLA राजन्दरपाल गौतम जी आम आदमी पार्टी के हमारे दोनों पारसाद पुर्व विधायक और तमाम जो लोग यहां मौझूद हैं हमारे कई पुर्व विधायक पुर्मंत्री मंच पर उपस्थित हैं मैं आप सबको सम्मानित मंच को इकठे प्रणाम करता हूँ आप सबको नमस्कार करता हूँ मैं आप सबका नाम बारी-बारी से नहीं ले रहा हूँ लेकिन दस दिन के चुनाव में ना सिर्फ मुझे आपका नाम याद हो गया है, आपका काम भी याद हो गया है, आपका जजवा भी याद हो गया है, आप सबको मैं नमस्कार करता हूँ, आपको आभार व्यक्त करता हूँ, और बिना किसी देरी के मैं आपसे सिर्फ तीन बात कहना चाहता हूँ, पहली बात कि इसमें कोई सक्संदेह नहीं है कि इस देश को बचाने के लिए, संभिधान की रक्षा करने के लिए, हमारे देश की जो लोग तांटरिक पड़म-पड़ा है, उसको बचाने के लिए कॉंग्रेस पार्टी ने और तमाम पार्टियों ने मिलकर के इंडिया एलाइन्स बनाया ह दिल्ली में कॉंग्रेस पार्टी की और से आम आद्मी पार्टी की और से और इंडिया एलाइंस की और से मैं उत्तर पूर्वी दिल्ली का प्रत्यासी हूँ इस संबंध में मैं आप सबसे एक बात कहना चाहता हूँ देखिए हम लोग जब अलग अलग राजनितिक पार्टी के होते हैं तो हमारे बीच में कई बार कई चीजों को लेकर सहमती और और सहमती होती है लेकिन इंडिया एलाइंस की एक एक पार्टी इस बात पर सहमत है कि अगर लोकतंत्र बचेगा, संबिधान बचेगा, तभी चुनाव बचेगा इसलिए ये चुनाव हम साथ में लर रहे हैं इस देश में चुनाव को बचाने के लिए ये चुनाव हम साथ में लर रहे हैं इस देश के संबिधान की रक्षा करने के लिए ये चुनाव हम साथ में लर रहे हैं इस देश में ताना शाही के खिलाफ और इस देश के लोगों के जो बुनियादी सवाल हैं उत्तर पूर्वी दिल्ली के लोग हैं आप लोग आप बताईए दस साल से माननीय सांसद हैं यहाँ पर भाजपा के माननीय सांसद का दस दिन का जो है चुनाव केंपेन आप उठा करके देख लीजिए वो मुझे गाली देते हैं हमारी पार्टी को गाली देते हैं हमारे एलाइंस पार्टनर आमादनी पार्टी को गाली देते हैं उनके नेता केजरिवाल को गाली देते हैं लेकिन दस साल में वो कोई दस काम बताने को तैयार नहीं है जोनों उत्तरपूर्वी दिल्ली की जनता के लिए किया हो इसलिए आप सबसे मैं आग्रह करने के लिए आया हूँ कि ये लडाई काम करने वाले और बदनाम करने वाले के बीच में है हमने इस छेतर में काम किया है और हम इस छेतर में काम करेंगे उन्होंने इ और इस छेत्र को वह बदनाम करेंगे इसका एक उदाहरन मैं आपको देना चाहता हूँ अभी तो मैं कुछ बना भी नहीं हूँ अभी तो मुझे कॉंग्रेस पार्टी और इंडिया एलाइंस ने सिर्फ केंडिडेट बनाया है उत्तरपूर्वी दिल्ली का लेकिन आप असर देखिए आपकी मुहबत का आपके आशिरवाद का आपके होसले का और आपके समर्थन का कि दस दिन के मेरे चुनावी केंपेन का नतीजा ये है कि आदर नियाप प्रधानमंत्री जी दो बार के प्रधानमंत्री हैं दस साल से दिल्ली रहते हैं और यमुना पार करने में उनको दस साल लगा है मैं आप सबसे कहना चाहता हूँ कि आप इंडिया Mans को support कीजिए अभी तो हम पधान मंतरी को यमुना पार ले करके आए हैं पूरी की पूरी सरकार को यमुना पार ले करके आएंगे यह हमारा आप से वादा है और जिस तरीके से वो अपमानित करते हैं यमना पार रहने वाले लोगों को मैं तो कहता हूँ मेरा नाम कनहया है गंगा किनारे में पैदा हुआ और यमना किनारे रहने वाले आप तमाम मत दाताओं ने जिस तरीके से मुझे गले लगाया है जिस तरीके से आपने आसिरवाद दिया है हमको पूरा भरोसा है कि यमुना के किनारे रहने वाले लोगों को जो भाजपा अपमानित कर रही है आपको मालूम है जैसाह के पिताजी ने अभी कहा कि इंडिया एलाइंस के जो वोटर हैं वो पाकिस्तानी हैं तो मैं पूछना चाहता हूं कि दिल्ली में 25 साल 15 साल कॉंग्रेस पार्टी की सरकार रही 10 साल आम आदमी पार्टी की सरकार है और यह सरकार हमने इवियम की चोड़ी करके नहीं आपके समर्थन से बनाई है कि नहीं बनाई है आपके समर्थन से बनाया था ना 2009 में जेप संख्यक लोग हैं, जो सभी धर्म सभी जाती के हैं, ये उनको अपमानित कर रहे हैं, इसलिए मैं आपको कहना चाहता हूँ, इस बार का चुनाव अपने अपमान का बदला लेने का चुनाव है, और आपको अपमानित किया गया है, साथ सांसद होते हैं दिल्ली में, 6 पर BJP ने केंडिडेट बदल दिया, लेकिन साथ में पर केंडिडेट क्यों नहीं बदला क्योंकि उनको लगता है, ये यमनापार है, यमनापार में चलता है, तो मैं यमनापार के लोगों को कहना चाहता हूँ, कि उनके दिमाग में आपके खिलाफ नफरत है उनके दिमाग में आपके खिलाफ अपमान है उनके दिमाग में ये है कि ये तो यमना पार है यहां कुछ भी चलता है तो मैं कहता हूँ कि 10 साल में जिन लोगों ने काम नहीं किया है आप उनको यहां से चलता कीजिए उनको टाटा वाई वाई कीजिए, यह वो वक्त आ गया है और हम, हम आपसे vote मांग रहे हैं, BJP को गालियां दे कर नहीं, क्योंकि हमारी समस्दारी ये है, कि भाजपा मुझे गाली देती है, इससे आपका नाली बनने वाला नहीं है, बोलिए मुझे गाली देने से काम नहीं होता है काम करने के लिए सोच होना चाहिए विजन होना चाहिए और आप तमाम लोगों के समर्थन से हमने उत्तर पूर्वी दिल्ली के लिए न्याई पत्र तयार किया है आपको न्याई पत्र मिला है न आपके छेत्री की समस्याई उसमें है आप अगर समर्थन करेंगे तो इंडिया एलाइंस के तमाम लोग यहां मौझूद है कॉंग्रेस पार्टी यहां मौझूद है कॉंग्रेस पार्टी ने वादा किया है कि हम महिलाओं के लिए न्याई करेंगे युवाओं के लिए न्याई करेंगे किसानों के लिए न्याय करेंगे स्रमिकों के लिए न्याय करेंगे और भागीदारी का न्याय ले करके आएंगे इसलिए हम तमाम अपनी माताओं बहनों से कहते हैं माताओं बहने कॉंग्रेस पार्टी महा लक्षमी योजना ले करके आ रही है गरीम महिलाओं को उनके परिवार के एक सदसको महिला के खाते में सारे 8000 रुपया हमले करके आएंगे इसलिए आप सबसे कहते हैं कि जिस तरीके से आपने प्यार किया है जिस तरीके से आपने गला लगाया है जिस तरीके से सांसत को पकर पकर करके बोला है कि कनया को गाली देना बंद करो ये बताओ कि हमारा नाली क्यों नहीं बन रहा है हमारी सरक क्यों नहीं बन रही है ये आपके आसिरवाद का असर है कि आप जो है वो काम की बात करने रग रहे हैं और हाथ जोर करके आपसे चार महीना मांग रहे हैं मैं कहता हूँ कि आपने दस दिन में जो प्यार दिया है उस प्यार को बनाए रखिये हम जानते हैं कि गर्मी बहुत है बहुत ज़्यादा गर्मी है और इस गर्मी में भी इतनी भरी तादात में आप यहां आए हैं आप से मैं आगरह करता हूँ कि आने वाली 25 तारिक को एक दिन की गर्मी बरदास्त करनी है ताकि महेंगाई हमको जहलना ना परे एक दिन की गर्म को घरों से निकलेंगे और इस बार बदलाव के लिए मतदान करेंगे तो न्याय के लिए लड़ेगी दिल्ली और हमको पूरा भरोसा है जीतेगी दिल्ली इन्हीं सब्दों के साथ आप तमाम लोगों का शुक्रियादा करते हुए धन्यवाद कहते हुए अपनी बात को खत्म करता हूँ और हमारे साथ आवाज लगाएए आवाज दो आवाज दो लड़ेंगे जैहिन जैहिन जैभीम जैभारत दुस्तों दा इंडियन खबर सच आपके सामने